Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। कल आगरा के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा थी। भोंपू मीडिया इसको ऐसे ही दिखा रहा है कि आगरा उनके लिए बड़ा लक्की रहा है। जब उन्होंने 2014 की शुरुआत की थी उत्तर प्रदेश में तो उन्होंने आगरा से की थी। जब 2017 की उन्होंने विधानसभा चुनाव की शुरुआत की थी तब उन्होंने आगरा से की थी उत्तर प्रदेश की। और अब वो 2019 की शुरुआत करने जा रहे हैं तो उन्होंने उत्तर प्रदेश में जो पहली जनसभा की है वो उन्होंने आगरा के अंदर की है। मैं उस रैली को, उस सभा के बारे में कुछ बातें आपसे करना चाहता हूँ। उत्तर प्रदेश का एक इलाका है पश्चिम उत्तर प्रदेश। देखिए, बड़ा ही खुशहाल इलाका है, दोआब का क्षेत्र है और बड़ी ही ज़रख़ेज़ ज़मीन है। हर फसल पैदा होती है। लोग नहीं जानते हैं बाढ़ क्या होती है, लोग नहीं जानते हैं भूकंप क्या होता है। यहाँ के लोग बड़े खुशहाल हैं। अगर आप ऐसी समाज के लोगों को भी देखेंगे वो भी यहाँ पे खुशहाल आपको दिखाई देंगे। इसके मुकाबले में अगर आप ईस्ट यूपी में देखेंगे तो एससी समाज के लोगों की जो दुर्दशा है, वहाँ के उनके ऊपर जो दबंगों का राज है वो अलग ही दिखता है, वो पश्चिम में नज़र नहीं आता है उतना। इस इलाके के अंदर एक, एक चीज़ और है कि इलाका जैसे मैंने कहा ज़रख़ेज़ है, तो ये ज़िंदा दिल लोगों का इलाका भी है। बहुत सारे गांव के गांव लोग फौज में मिलेंगे। आप देखिए अट्ठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुई वो मेरठ से शुरू हुई। इसलिए मैं खुद कहता हूँ कि मैं पश्चिम उत्तर प्रदेश से आता हूँ। उस सरजमी के अंदर खूबी है ये कि उस सरजमी के जब किसान दिल्ली की तरफ चलते हैं और ये मोदी सरकार उनको रोकने की कोशिश करती है तो वो जबरन घुसने की कोशिश करते हैं, गोलियों की परवाह नहीं करते हैं। ये इस सरजमी की खासियत है। तो यहाँ एक लंबे से मांग हो रही है, जब से उत्तराखंड अलग बना है तब से एक लंबे अरसे से मांग हो रही है कि यहाँ पे पश्चिम उत्तर प्रदेश के अंदर हाई कोर्ट की बेंच दी जाए। इस सरकार का हाल क्या, पहली सरकारों का हाल क्या, सबकी सरकारों का हाल यही है कि पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है। आईआईटी रुड़की हुआ करता था, जब उत्तराखंड बन गया वो भी वहाँ चला गया। मैं फिर कह रहा हूँ यहाँ के लोग सक्षम हैं, मजबूत हैं फाइनेंशियली, आप मान सकते हैं उनको। उन्होंने नोएडा, ग्रेटर नोएडा में खुद के अपने कॉलेज, पूरा आप गाजियाबाद में, मेरठ के अंदर तमाम जगह उन्होंने अपना इंस्टीट्यूशनल एरिया बना दिया है खुद ही। लेकिन क्या गवर्नमेंट को नहीं दिखता? जिसको यहाँ से इतना बड़ा रेवेन्यू मिलता है उसको नहीं दिखता? तो यहाँ हाईकोर्ट की एक लंबे अरसे से मांग हो रही है, क्योंकि सहारनपुर से इलाहाबाद की दूरी, सहारनपुर बॉर्डर पे आता है उत्तराखंड के, इसलिए सहारनपुर की बात कर रहा हूँ, कम से कम साढ़े सात सौ किलोमीटर बैठती है। अब बताइए साढ़े सात सौ किलोमीटर चलने के बाद वो हाईकोर्ट जाएगा। तो एक लंबे अरसे से मांग हो रही है, नहीं सुना जा रहा था। कल प्रधानमंत्री पहुंचे तो वकीलों को लगा कि हमारी बात सुनी जाएगी। उन लोगों ने अपना पूरा मार्च निकाला, नारेबाजी करते हुए काले झंडे दिखाने की कोशिश की, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। सूचना आ रही है कि उनको जेल भी भेजा गया। इसके अलावा समाजवादी पार्टी के लोगों ने भी गो बैक मोदी के नारे लगाए।
और तमाम तरीके के नारे लगाते हुए उनको भी गिरफ्तार पुलिस ने कर लिया है, उनको भी जेल डाल दिया है। कांग्रेस ने ज़रूर अपना धरना प्रदर्शन शांतिप्रिय ढंग से किया है, लेकिन काले झंडे दिखाने पर जो वकीलों को जेल भेज दिया गया, मुझे उस पर थोड़ा ऐतराज़ है। होना ये चाहिए था कि वकीलों की जो ये मांग है पिछले 20-30 साल से चली आ रही है, इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। ये समस्या बहुत बड़ी है। यहाँ का गरीब आदमी 700 किलोमीटर का सफ़र तय कर इलाहाबाद क्यों जाए, क्यों उसको हाई कोर्ट की बेंच नहीं दी जाती है? लेकिन साहब जो है सत्ता के नशे में चूर हैं। कहना अमित शाह का कि हमें बहुमत मिला है, हमारे से सवाल नहीं कर सकते हैं, तो इनसे सवाल नहीं कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा पर बनेगा इस बार चुनाव में, क्योंकि इन्होंने वादे ज़रूर किए थे कि हम जब विधानसभा में आ जाएंगे, विधानसभा में भी आ गए हैं, केंद्र में भी आ गए, लेकिन ये फिर भी पश्चिम उत्तर प्रदेश की बेंच नहीं दे रहे हैं। काले झंडों की हालत ये है, आप देख लीजिए, अभी झारखंड के पलामू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा थी, वहाँ के जो डीएम एसपी थे उन्होंने लेटर जारी कर दिया, एडवाइजरी जारी कर दी कि काला मोजा तक नहीं पहन के आओगे, अंडरवियर की बात नहीं की, नहीं तो अंडरवियर के बारे में बोल देते, काला काला स्वेटर नहीं पहन के आओगे, काला रुमाल नहीं लेके आओगे, काला पर्स नहीं लेके आओगे, काला जूता नहीं पहन के आओगे। बताइए कितना डर लग रहा है। और कल अगर झंडे दिखाने की कोशिश की तो उन वकीलों को भी गिरफ्तार किया गया। वो तस्वीरें आपके सामने याद होंगी कि जब वो दो लड़कियां थी, अमित शाह को उन्होंने इलाहाबाद के अंदर काले झंडे दिखाने की कोशिश की तो उन पुलिस वालों ने, जो आज जाबाज पुलिस वाले बने घूम रहे हैं महाराज के, उन्होंने उन लड़कियों के बाल पकड़ पकड़ के उनको किस बुरी तरीके से मारा था। जबकि इन्हीं के टैक्स के पैसों पे पलते हैं, कोई नेता अपने बाप के घर से तो पैसे ला के देता नहीं है इनको, लेकिन किस तरीके से मारा था। तो काले झंडे दिखाने का जो मामला है उस पर वो कैसे कार्रवाई कराते हैं, विरोध इन लोगों को ज़रा सा भी पसंद नहीं है। मुझे लगा आगरा से ये खबर आ रही है, इसके बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी होनी चाहिए। छोटी सी कोशिश थी, कैसी लगी आपको कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। बेनिफिट ये होगा जिस भी वक्त ऑनलाइन होंगे उसी वक्त आप लोग हमारी खबर देख पाएंगे। यूट्यूब पर खबर ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।